और अब अगली खबर Garhwa से है, जहां से राष्ट्रगान के अपमान का मामला सामने आया है। राष्ट्रगान का अपमान किसी और ने नहीं बल्कि खुद झारखंड सरकार के मंत्री Mithlesh Thakur ने किया है। मौका क्रिकेट मैच के उद्घाटन का था। एक ओर जहां राष्ट्रगान बज रहा है तो वहीं दूसरी ओर मंत्री महोदय क्रिकेट खेलते हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। मंत्री Mithlesh Thakur मेराल प्रखंड के हासन दाग में पंचायत स्तरीय क्रिकेट मैच का उद्घाटन करने पहुंचे थे, जहां राष्ट्रगान के दौरान मंत्री Mithlesh Thakur cricket खेलते हुए नजर आए। वहीं मंत्री जी के इस क्रिकेट प्रेम पर कई सवाल उठ रहे हैं। राष्ट्रगान बजने पर भी आखिर मंत्री जी क्यों नहीं रुके, ये सवाल है। और राष्ट्रगान सबसे महत्वपूर्ण तब हो जाता है जब किसी उद्घाटन में इसे ब-, से गाया जाए। और दूसरा सवाल ये भी कि गलती पर मंत्री जी को क्यों अफसोस नहीं है, उन्होंने इस बात के लिए माफी तक नहीं मांगी और राष्ट्रगान बजने पर भी वो क्रिकेट खेलते रहे। वहीं राष्ट्रगान के दौरान क्रिकेट खेलने पर बीजेपी ने मंत्री Mithlesh Thakur पर सवाल खड़े किए हैं।
एक तरफ बिरसा मुंडा जी ने जिस व्यक्ति के हॉफमैन के पर तीर चलाया था, जो साम्राज्यवाद का संकेत था, उसका स्टैच्यू बनाया जा रहा है। दूसरी तरफ उनके और, और मुख्यमंत्री आंख बंद करके धृतराष्ट्र की तरह देख रहे हैं, समर्थन कर रहे हैं। दूसरी तरफ उनके ही कैबिनेट का मंत्री जनगणमन के समय, राष्ट्रगान के समय में क्रिकेट खेल रहा है। ये बड़े दुर्भाग्य की स्थिति है। ऐसा लगता है यहाँ सरकार नहीं चल रही है, यहाँ संविधान की धज्जियां उड़ रही हैं।
वहीं राष्ट्रगान अपमान पर कांग्रेस प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि जो वायरल वीडियो में राष्ट्रगान के समय क्रिकेट खेलते हुए दिखाया जा रहा है, इसकी सत्यता की जांच होनी चाहिए। हम लोग राष्ट्रगान को पूरी निष्ठा के साथ सम्मान करते हैं। मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि Mithlesh Thakur को बदनाम करने की साजिश की जा रही है। ये विरोधी दलों द्वारा किया जा रहा है।
यह लगता है कि जो वायरल वीडियो में Mithlesh Thakur जी को क्रिकेट खेलते राष्ट्रगान के समय दिखाया गया है, उस वो वीडियो सरासर गलत है। वो वीडियो कब की है, कहाँ की है, इसकी सत्यता जांचनी चाहिए।
वहीं पूरे तामझाम के साथ हेमंत सरकार झारखंड में आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चला रही है। विकास योजनाओं के बारे में जानकारी दी जा रही है, लेकिन इस विकास के दावे की पोल उस समय खुल गई जब मंत्री को ही ट्रैक्टर पर सवार होकर नदी पार करना पड़ा। स्थानीय विधायक और सरकार में बाल विकास और सामाजिक सुरक्षा मंत्री जोबा मांझी चाईबासा के बांदू पंचायत के कमरगांव में कार्यक्रम में जा रहे थे। रास्ते में कोयल कारो नदी पड़ी और नदी के मौजूदा जलस्तर का प्रशासनिक अधिकारियों को अंदाजा नहीं था, लिहाजा मंत्री उपायुक्त सहित दूसरे आला अधिकारियों की सुरक्षा के लिए नदी पार करने का वैकल्पिक इंतजाम किया गया। एक ट्रैक्टर को बुलाया गया और ट्रॉली में कुर्सी लगाई गई। फिर कुर्सी पर मंत्री और अधिकारी सवार होकर कार्यक्रम में भाग लेने के लिए पहुंचे। ग्रामीण कई सालों से पुल के निर्माण की मांग कर रहे हैं, लेकिन आज तक पुलिस पुल का निर्माण नहीं हो पाया। उसी लापरवाही का सामना मंत्री और अधिकारियों को भी करना पड़ा। वहीं गिरिडीह के हेरला में पीडीएस डीलर की कालाबाजारी से परेशान लाभुकों ने जमकर हंगामा किया। सैकड़ों ग्रामीणों ने पीडीएस दुकान संचालक का घेराव किया। लाभुकों का आरोप है कि पीडीएस दुकान संचालक अनाज का वितरण नहीं करते हैं, जो भी अनाज मिलता है उसका भी वजन कम होता है। डीलर ने लोगों को समझाने की कोशिश की, लेकिन लोग समझने को तैयार नहीं थे। डीलर ने सभी आरोप को गलत बताया है।
जी क्या समस्या है आप लोगों को?
देखो सात महीना के हमारे अंगूठा ना उठले तो चार्ज नहीं दिया।
हाँ।
क्या कि मोबाइल में भी मैसेज जाएगा तो चार्ज देगा, तो मोबाइल मेरा सिम बंद हो गया था।
हाँ। हाँ।
तो सिम बंद हो गया था तब क्या कि अभी नहीं चार्ज नहीं मिलेगा।
हम्म।
कौन डीलर है?
सुमारी साहब
और क्या कहना है उनका?
उनका कहना है देंगे देंगे लेकिन अभी तक मिला नहीं है।
नहीं मिला आपको?
नहीं मिला है।
साड़ी और धोती नहीं मिला ना?
नहीं मिला है। ये अंगूठा ले लिया लेकिन दिया नहीं है।
अंगूठा भी ले लिया, वो भी नहीं मिला।
नहीं।
हम कुछ कम नहीं दे रहे सर, देखिए नहीं सर।
कितना वजन आप दे रहे हैं राशन में?
हाँ?
एक यूनिट पर कितना दे रहे हैं आप?
पाँच किलो।
एक यूनिट पर पाँच किलो। और सभी ग्रामीण का कहना है कि तीन किलो चार किलो तक मिलता है।
बोलने वाला जो बोले वो अलग बात है।
वहीं गोड्डा के पुड़ैया हाट में बालू के अवैध उठाव का।